Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis। आज का डेट है 17 नवंबर 2022। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली preview करेंगे वो है jindal saw। क्या करना चाहिए हिंडाल्को पे बात करेंगे। लास्ट टाइम अगर आपने वीडियो देखा रहता रहेगा आपने वहाँ वहाँ पे मैंने आपको सजेस्ट किया था 390 का स्टॉप लॉस देने कहा था। स्टॉप लॉस ज़रूर हिट हुआ, बट वापस जब 400 के लेवल पे आया वहाँ पे अगेन बाइंग करके 450 के लेवल तक गया जो उसका रेजिस्टेंस लेवल था। adani ports पे बात करेंगे। अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपने इस पे बहुत बार और बहुत अच्छे पैसे कमाए रहेंगे। इसके लिए आपको हमेशा बोलता हूँ वीडियो रेगुलरली देखते रहिए। वीडियो रेगुलरली देखेंगे तो आपको कभी कहीं ना कहीं प्रॉफिट होगा, शेयर एनालिसिस करने में भी आपको काफ़ी मदद मिलेगा। बात करेंगे सद्भव इंजीनियरिंग पे। मैंने हमेशा कहा है पेनी शेयर्स पे मैं ज़्यादा बातें नहीं करता हूँ। पेनी शेयर्स को आपको अगर ट्रेड करना है तो रूल्स फॉलो करो, उससे ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा। तो वीडियो पूरा देखिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलेगा जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करेगा। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहाँ पे हर महीने आप लोगों के लिए मंथली preview भी अपडेटेड कराता हूँ। इससे अगर आप इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं तो आपको हर महीने इन शेयर्स के सपोर्ट रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं और मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कितने काम करते हैं इसके लिए आप मेरे मंथली प्रीव्यूज के कोई भी 10 वीडियो निकाल के चेक कर सकते हैं। अब बात करेंगे jindal saw कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। jindal saw का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 10 अक्टूबर 2022 जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 83.45, सपोर्ट 1 was 60, support 270, support 380, resistance 190, resistance 200, resistance 310। Jindal saw आज के डेट पे 17 नवंबर 2022 200 डे ईएमए के ऊपर आ चुका है। 90.70 की क्लोजिंग है। Support 170, support 280, support 390, resistance 190, resistance 200, resistance 310। Highest अगर आप इसका देखेंगे 92.80 और लोएस्ट 77.45। पिछले बार अगर आपने ध्यान रहेगा सपोर्ट 3 मैंने 80 डाला था, रेजिस्टेंस 190 पे डाला था, बट इस बार सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों 90 पे है। अगर 90 का सपोर्ट लिया तो 110 का टारगेट jindal saw जरूर अचीव करेगा। बात करेंगे हिंडाल्को, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया, हिंडाल्को का अगर आपने पिछला बार वीडियो देखा रहता है यही प्राइस ऑलमोस्ट 407 पे मैंने आपको सजेस्ट किया था, 400 के लेवल पे आने के बाद आप बाई कर सकते हैं। 390 का स्टॉप लॉस आपको कहा था, 390 का स्टॉप लॉस हिट भी हुआ, बट वापस जब ये 400 पे आया तब मैंने लिया। तब मैं आपको हमेशा बोलता हूँ अगर आप यूज़ करेंगे स्टॉप लॉस तो आपको कम अमाउंट का ही रखना पड़ेगा, बट प्रॉफिट अगर आप देखेंगे थ्री दस रुपये मैं पर शेयर की बात कर रहा हूँ, दस रुपये पर शेयर और प्रॉफिट फिफ्टी रुपीज़ जो है उसका पहला रेजिस्टेंस टू फोर हंड्रेड, जब सपोर्ट और रेजिस्टेंस है तो फोर फिफ्टी का आपका रेजिस्टेंस है जो उसने टच किया 450 के लेवल पे मैंने प्रॉफिट बुक कर दिया है। अभी वेट करेंगे फिर से कब करना है। अब देखो 460 का हाईएस्ट गया था। हिंडाल्को का मैंने लास्ट टाइम जब वीडियो बनाया था 300 का पहला सपोर्ट दिया था, 350 का दूसरा सपोर्ट, 400 का तीसरा सपोर्ट, रेजिस्टेंस 1 400, रेजिस्टेंस 2 450 और रेजिस्टेंस 3 500 पे हिंडाल्को आज के डेट पे 17 नवंबर 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 440.45, सपोर्ट 1 है 300, सपोर्ट 2 350, सपोर्ट 3 400, सपोर्ट सपोर्ट 3 400, रेजिस्टेंस 1 450 पे, रेजिस्टेंस 2 500 और रेजिस्टेंस 3 550। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 460.55 है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 380.10। बात करेंगे adani ports. अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपने इस पर बहुत अच्छा पैसा कमाया रहेगा। adani ports का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 10 अक्टूबर 2022 जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 808.10, सपोर्ट 1 वाज 700, सपोर्ट 2 750, support 3 800, resistance 1 800, resistance 2 850 and resistance 3 900 पे adani ports आज के डेट पे 17 नवंबर 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 890.85 है, 200 डे ईएमए के ऊपर है। 750 पे पहला सपोर्ट, 800 पे दूसरा सपोर्ट, 850 पे तीसरा सपोर्ट, 900 पे रेजिस्टेंस 1, 950 पे रेजिस्टेंस 2, 1000 पे रेजिस्टेंस 3। अब आप बताइए आपको क्या लगता है adani ports 1000 का लेवल टच करने वाला है विद इन ए मंथ, जो मैंने आपको रेजिस्टेंस लेवल दी है। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं नौ सौ सोलह रुपये है, सारे टारगेट अचीव जो मैंने पिछले महीने आपको दिए थे। और लोएस्ट अगर आप देखेंगे 771.60। adani ports अगर उसके पिछले वाला वीडियो आपने देखा रहता 987 तक गया था, बट वापस वो 800 के लेवल पे आया। आपको मैं हमेशा बोलता हूं कि देखो जिन लोगों ने, जो लोगों को मैं सिखा रहा हूँ डिसिप्लिन से ट्रेड कीजिए, अगर आपने डिसिप्लिन में ट्रेड किया रहता, आपने इस adani ports को 650 से 750 कितनी बार अप एंड डाउन हुआ आपने देखा। 800 के लेवल पे आपको सजेस्ट किया था 900 तक का, 987 गया, बट वापस इतनी स्पीड से 800 की तरफ आया। अब आप सोचिए जिन लोगों ने 950 के लेवल पे बाई कर लिया रहेगा वो तो डेफिनेटली या तो 80% लोगों ने अपना स्टॉप लॉस हिट किया रहेगा, जिन लोगों ने स्टॉप लॉस यूज़ किया, जो मैं आपको हमेशा डिसिप्लिन में सिखाता हूँ 52 वीक लेवल के हाई कोई भी शेयर हो, कोई भी शेयर हो, स्टॉप लॉस यूज करना मस्ट है उसके लिए। अगर आपको और बढ़ेगा तो फायदा रहेगा, बट नुकसान अगर सोचिए 950 पे 940 पे जिन लोगों ने बाई किया रहेगा 987 तक गया और बढ़ेगा सोचकर उन्होंने अगर प्रॉफिट बुकिंग नहीं की रहती और वो आ गया 800 के लेवल पे, तो सोचो कितने लोगों ने नुकसान लिया रहेगा। इसके लिए हमेशा बोलता हूँ कोई भी शेयर हो भाई सपोर्ट लेवल पे बाइंग करने की देखिए, रेजिस्टेंस से नीचे आते ही सेल करने की सोचिए और सपोर्ट पे आने तक का वेट करने की देखिए। अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं, पिछले डेढ़ साल से वीडियोस बना रहा हूँ और जो लोग रेगुलरली वीडियो देख रहे हैं वो सब समझ चुके हैं मार्केट आपको या मेरे को बोल के करेक्शन नहीं आएगा। आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस का लेवल बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। अगर आपने उतना किया, आप 10 में से 8 बार ट्रेड पॉजिटिव कर सकते हैं विदाउट एनी इशू। स्पेशली जो लोग एक साल, दो साल, तीन साल से ट्रेड कर रहे हैं और प्रॉफिट नहीं बना पा रहे, उनके लिए ये स्ट्रैटेजी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बात करेंगे Sadbhav engineering. Sadbhav engineering as a penny shares, मैंने आपको हमेशा बोला है कोई भी पेनी शेयर्स हो, पेनी शेयर्स है तो आपको उनमें ट्रेड अगर लेना है तो आपके प्रॉफिट के पैसे होने चाहिए और क्वांटिटी 100 से या 200 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ताकि अगर वो नुकसान भी हुआ तो आपका कोई नुकसान नहीं होगा, अगर प्रॉफिट हुआ। और हमेशा आपको मैंने बताया कि जो लोग आपको वीडियोस बनाते हैं पेनी शेयर्स पे बाई करो, आपके पैसे डबल ट्रिपल फोर चार टाइम पाँच टाइम वॉट एवर। आप सोचो कितने पेनी शेयर्स पे मैंने वीडियोस बनाए डेढ़ साल से और कितने पेनी शेयर्स दस रुपये के थे और वो दो सौ रुपये हो गए, तीन सौ रुपये हुए। Any shares no shares, so you have to be very patience in this. Penny shares पे अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं सिर्फ आपके प्रॉफिट के पैसे डाल दो, सोचो कि अगर ये चले गए को, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आपके पास पेशेंस लेवल भी होना चाहिए कि भाई चार साल पाँच साल छः साल आप वेट कर सको, तब जाके आपको पेनी शेयर्स में अच्छा रिटर्न मिलेगा, और एल्स तो नहीं मिलने वाला। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ, सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीजिए ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके। Thank you so much, have a nice day.